यूपी के पहले चरण में अट्ठावन विधानसभा सीटों पर वोट डाले जा रहे हैं। ठंड के बावजूद बड़ी संख्या में लोग मतदान केंद्रों पर उमड़ रहे हैं। मुजफ्फरनगर, हापुड़, मथुरा, आगरा के कई मतदान केंद्रों पर सुबह से ही लोगों की भीड़ देखी जा रही है। लोग पोलिंग बूथ पर लाइनों में लगकर अपनी बारी का इंतजार कर रहे हैं। चलिए आपको बता दें कि अब तक कितनी फीसदी मतदान हो चुका है।
पहले चरण में पश्चिमी यूपी की ज्यादातर सीटों पर मतदान हो रहा है। मतदान सुबह सात बजे शुरू हुआ, जो शाम छह बजे तक चलेगा। इससे पहले चुनाव आयोग ने शांतिपूर्ण चुनाव की सभी तैयारियां पूरी करते हुए मतदान केंद्रों पर सुरक्षा के कड़े इंतजाम किए हैं। पहले चरण में अट्ठावन विधानसभा सीटों पर 623 उम्मीदवार मैदान में हैं, जिनमें तिहत्तर महिला प्रत्याशी हैं। पहले चरण में शामली, हापुड़, गौतम बुद्ध नगर, मुजफ्फरनगर, मेरठ, बागपत, गाजियाबाद, बुलंदशहर, अलीगढ़, मथुरा और आगरा जिलों की विधानसभा सीटों पर वोटिंग हो रही है। पहले चरण में दो करोड़ अट्ठाईस लाख वोटर अपने मताधिकार का प्रयोग कर सकेंगे, जिनमें एक करोड़ चौबीस लाख पुरुष हैं, एक करोड़ चार लाख महिलाएं हैं और चौदह सौ अड़तालीस ट्रांसजेंडर मतदाता है। पहले चरण के चुनाव में प्रदेश सरकार के मंत्री श्रीकांत शर्मा, सुरेश राणा, संदीप सिंह, कपिल देव अग्रवाल, अतुल गर्ग और चौधरी लक्ष्मी नारायण के सियासी भाग्य का फैसला होगा। पश्चिमी यूपी के 11 जिलों की अट्ठावन विधानसभा सीटों पर दिन चढ़ने के साथ साथ मतदाताओं का भी जोश बढ़ रहा है। सुबह 11 बजे तक कुल 20 फीसदी से ज्यादा वोटिंग की खबर है। मतदान केंद्रों पर बड़ी संख्या में बुजुर्ग और महिलाएं लाइन में लगी हुई हैं। चुनाव आयोग ने इस बार पीडब्ल्यूडी के कर्मचारी मतदाता, 80 प्लस सीनियर सिटीजन, COVID प्रभावित व्यक्ति या क्वारंटीन में रह रहे मतदाता, अधिसूचित आवश्यक सेवाओं में संलग्न मतदाता को पोस्टल बैलेट से वोट करने की इजाजत दी है। हालांकि पहले चरण के पोस्टल बैलेट वोट पहले ही डाले जा चुके हैं। केंद्रीय मंत्री संजीव बालियान ने कहा है कि यूपी में अट्ठावन विधानसभा सीटों पर हो रहे चुनावों में बीजेपी को मुसलमानों का भी वोट मिलने की उम्मीद है। राष्ट्रीय लोकदल के प्रमुख जयंत चौधरी ने उत्तर प्रदेश के 11 जिलों में गुरुवार सुबह से शुरू हुए पहले चरण के मतदान के साथ लोगों से अपनी आकांक्षाओं को पूरा करने वाली सरकार चुनने के लिए लोगों से बड़ी संख्या में मतदान करने की अपील की है। db live ki report.